नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है एग्जाम वॉरियर 2.0 में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Vitamin B Complex के बारे में। मेरा पहला video जो था vitamin के बारे में, वो भी दोस्तों ट्रिक पर था और इसमें भी हम ट्रिक से लर्न करेंगे Vitamin B Complex के बारे में। पहले इसका हम बेसिक देख लेते हैं, इसका बेसिक क्या है। दोस्तों विटामिन बी टू के कारण हमारा दूध पीला दिखाई देता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि दूध पीला क्यों दिखाई देता है, तो विटामिन बी टू के कारण जो होता है, विटामिन बी टू के कारण हमारा दूध जो है वह पीला दिखाई देता है। विटामिन बी थ्री अधिक लेने से हमारा जो लीवर होता है उसे नुकसानदायक हो सकता है, यकृत को क्षति होती है। और दोस्तों विटामिन जो बी फाइव है, इसके कारण जो होते हैं हमारा बाल जो है सफ़ेद होता है और मंद बुद्धि का होना विटामिन बी फाइव के कारण होता है। और विटामिन बी सिक्स जो होता है यह हमारे सपनों को याद रखने में मदद करता है। अगर सपनों को याद रखने में कोई vitamin मदद करता है तो वह है विटामिन बी सिक्स है। दोस्तों अगला देख सकते हैं, विटामिन बी सिक्स की कमी से त्वचा रोग होता है और बी ट्वेल्व में हमें दोस्तों कोबाल्ट पाया जाता है। बी ट्वेल्व में हमें कोबाल्ट पाया जाता है। दोस्तों अब इसको भी हम ट्रिक के माध्यम से समझेंगे। इसका जो ट्रिक है यहाँ पर देख सकते हैं, ट्रिक थोड़ा फनी है लेकिन आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं थारोनी पापा बास। दोस्तों थ का मतलब है थायमीन। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप जो विटामिन बी या हम बी वन कहते हैं वह उसका रासायनिक नाम होता है, chemical name होता है थायमीन, और उससे होने वाला जो रोग है वह बेरी बेरी है। यहाँ पर विटामिन टू, विटामिन टू का जो रासायनिक नाम है राइबोफ्लेविन, यानी कि रो का मतलब राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू है। इसकी कमी के कारण होता है रोग जो त्वचा का फटना। विटामिन बी थ्री, इसका रासायनिक नाम है नियासिन, त्वचा में दाद होता है। अगला देखते हैं दोस्तों, अगला है हमारा vitamin B five pantothenic acid कहते हैं, या फिर कह सकते हैं पेंटोथेनिक अम्ल, इससे बाल सफ़ेद होता है। और बी सिक्स का जो रासायनिक नाम है पायरिडॉक्सिन है, इसकी कमी से हमें एनीमिया रोग होता है। और दोस्तों यहाँ बी सेवन, बी सेवन का जो रासायनिक नाम है वह बायोटीन है। लकवा बालों का गिरना, इससे दो डिजीज होते हैं, लकवा और बालों का गिरना। और जो बी ट्वेल्व है इसमें आप लोग जानते ही हैं कोबाल्ट पाया जाता है, इसका रासायनिक नाम है साइनोकोबालामिन, एनीमिया यानी कि पांडु रोग होता है। दोस्तों यहाँ पर जो विटामिन बी नाइन है इसे फॉलिक एसिड कहते हैं, यह भी ध्यान रखिएगा। दोस्तों अगर हमारी ये video आप लोगों को पसंद आई हो तो कृपया लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।